नमस्कार दोस्तों, sri Lanka में हालत बद से बदतर होती जा रही है। पूरे देश भर में खाने की कमी, दवाइयों की कमी, fuel की कमी और भारी inflation देखी जा रही है। देश के इतिहास में सबसे खराब economic crisis चलने लग रही है और अब हालत यह हो चुकी है कि गुस्से से भरी जनता ने रूलिंग पार्टी के पॉलिटिशियंस के घरों पर आग लगानी शुरू कर दी। sri Lanka के प्रधानमंत्री के फैमिली होम पर आग लगाई गई। इतना ही नहीं बल्कि दर्जनों पॉलिटिशियंस के घरों पर आग लगाई गई है प्रोटेस्टर्स के द्वारा। इसी बीच sri Lanka के प्रधानमंत्री ने रिजाइन भी कर दिया, अपना इस्तीफा दे दिया।
पड़ोसी देश sri Lanka में हालात काबू में आने के बजाय और खराब होते जा रहे हैं। ये देश आर्थिक और राजनीतिक संकट से जूझ रहा है।
Troops armed with orders to shoot those indulging in violence are patrolling Sri Lanka's capital Colombo today.
Since last month, the country has been rocked by demonstrations over soaring prices, power cuts and a lack of medicines. At least eight people have died in the violence, 200 have been injured.
And people are suffering, and the people are living with one meal per day. Can you imagine? Can you imagine? I'm so sorry to say this.
दोस्तों, बढ़ती inflation और बिगड़ती आर्थिक स्थिति को लेकर प्रोटेस्ट तो कई हफ्तों से चल रहे थे sri Lanka में, लेकिन सरकार की तरफ से प्रोटेस्ट के रिस्पॉन्स में एक बड़ा फैसला लिया गया थर्ड अप्रैल को, जब सरकार ने कहा कि उनके सारे मिनिस्टर्स रिजाइन कर देंगे। एजुकेशन मिनिस्टर से लेकर डिफेंस मिनिस्टर तक सारे 26 कैबिनेट मिनिस्टर जो sri Lanka की सरकार में थे, उन्होंने मास रिजाइन कर दिया, इस्तीफा दे दी। Sri Lankan president Gotabaya Rajapaksa opposition parties के पास गए कहने के लिए कि आओ एक यूनिटी गवर्नमेंट बनाते हैं, लेकिन उन्होंने उनका ऑफर रिजेक्ट कर दिया और फिर 17 मेंबर का एक नया कैबिनेट सोर इन किया गया इनके द्वारा। प्रेसिडेंट गोताबाया को लग रहा था कि यह शायद काफी हो प्रोटेस्टर्स को शांत करने के लिए, लेकिन वो शांत नहीं हुए, प्रोटेस्ट जारी रहे। इसी बीच सरकार ने स्टेट ऑफ इमरजेंसी भी डिक्लेयर कर दी पूरे देश में। एग्जैक्टली क्या वजह है sri Lanka में इस economic crisis के पीछे और किन कारणों की वजह से sri Lanka में आज के दिन यह हालत हुई है, इसकी बात मैंने डिटेल में पिछले sri Lanka वाले वीडियो में करी थी। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जाकर आप बाद में इस वीडियो को देख सकते हैं। मोटे मोटे तौर पर कहा जाए तो एक बड़ा कारण इसके पीछे था sri Lanka की अभी की सरकार, इनके अभी के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर, जिन्होंने बहुत से खराब फैसले लिए थे। यही रीजन है कि नाइन्थ अप्रैल से जो प्रोटेस्टर्स थे उन्होंने कैंप करना शुरू कर दिया प्रेसिडेंट गोताबाया राजपक्षा के ऑफिस के बाहर। दर्जनों टेंट्स खड़े किए गए और एक तरीके से प्रेसिडेंट के ऑफिस के बाहर एक परमानेंट प्रोटेस्ट साइट बन गई। इस प्रोटेस्ट साइट को नाम दिया गया गोटा गो गामा। गामा शब्द का सिन्हलीज भाषा में मतलब होता है एक गांव, एक विलेज, और गोटा से मतलब है प्रेसिडेंट गोटाबाया। तो यह प्रोटेस्ट साइट एक गांव की तरह है जो गांव कह रहा है गोटा को गो, गोटा गो। इन प्रोटेस्ट में गो गोटा गो के भी कई नारे लग रहे हैं।
कई लोगों ने इन प्रोटेस्ट को इंडिया के फार्मर प्रोटेस्ट से भी कंपेयर किया। दिल्ली में सिंघू बॉर्डर पर जो फार्मर प्रोटेस्ट चला था, सिंघू बॉर्डर पर एक तरह की ऑलमोस्ट परमानेंट प्रोटेस्ट साइट बन चुकी थी। प्रोटेस्टर्स दिन रात वहीं बैठे रहते थे टेंट लगाए हुए। यही चीज sri lanka में होने लग रही है। sri lanka के प्रोटेस्ट भी लार्जली पीसफुल रहे हैं, एटलीस्ट शुरुआत में तो। ज्यादा हिंसा नहीं देखी गई प्रोटेस्टर्स की तरफ से, क्योंकि ये protesters university students, lawyers, artist, religious leaders, academics, NGO activist, हर तरह के पढ़े लिखे लोग हैं। लेकिन ये प्रोटेस्ट वायलेंट तब हो गया जब प्रेसिडेंट गोटाबाया के सपोर्टर्स ने डंडों से हमला किया इन शांति से बैठे प्रोटेस्टर्स के ऊपर। करीब 3000 राजपक्षे के सपोर्टर्स ऑफिशियल रेजिडेंस के बाहर आए प्राइम मिनिस्टर के। वैसे प्राइम मिनिस्टर जो है sri lanka के, वो भी राजपक्षे हैं और जो प्रेसिडेंट है वो भी राजपक्षे हैं। दोनों का सरनेम सेम है क्योंकि दोनों एक्चुअली में भाई हैं। इसकी मैं आगे बात करता हूं। इन सपोर्टर्स ने पहले तो टेंट्स फाड़ने शुरू किए उन प्रोटेस्टर्स के जो पीएम के रेजिडेंस के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे थे। फिर ये मार्च करके गए गोटा गो प्रोटेस्ट साइट पर, वहां पर भी टेंटों को फाड़ा गया, डिस्ट्रॉय किया गया और ये प्रोटेस्टर्स के साथ जाकर क्लैश कर गए। बहुत से लोगों का कहना है ये एक्चुअली में कोई सपोर्टर्स नहीं है राजपक्षे के, बल्कि सरकारी गुंडे हैं जो सरकार ने हायर किए थे प्रोटेस्ट को खत्म करने के लिए। कहा जाता है कि इन्हें जबरदस्ती वहां भेजा गया था ताकि ये हिंसा करें, धमकाएं और प्रोटेस्ट करने वाले लोगों को चुप करा सके। हुआ यह कि ये भीड़ जाकर प्रोटेस्टर्स की भीड़ के साथ क्लैश कर गई और 150 से ज्यादा लोग इंजर्ड हुए। इस इंसिडेंट के बाद प्रोटेस्टर्स का गुस्सा और बढ़ गया सरकार के खिलाफ और अब प्रोटेस्टर्स वायलेंट हो गए। इन्होंने जाकर सरकार के पॉलिटिशियंस के घरों पर आग लगानी शुरू कर दी। कई पॉलिटिशियंस के घर जलाए गए, इंक्लूडिंग राजपक्षा परिवार का जो एंसेस्ट्रल होम था उस पर भी आग लगाई गई। पुलिस ने रिस्पॉन्स में टीयर गैस फेंकी, वाटर कैनन फेंका और इसी बीच sri lanka के प्रधानमंत्री Mahindra Rajapaksa ने फाइनली रिजाइन कर दिया। प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा ने उनकी रेजिग्नेशन एक्सेप्ट भी कर ली। हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि आर्मी को बुलाना पड़ा प्राइम मिनिस्टर को उनके घर से इवैक्यूएट करने के लिए, क्योंकि जो भीड़ थी प्रोटेस्टर्स की उन्होंने मेन गेट को ब्रीच कर दिया था और वो घर के अंदर घुसने वाली थी। अब यह सुनकर आपको लगेगा कि प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया देश के, प्रोटेस्टर्स के लिए यह बहुत अच्छी खबर है क्योंकि प्रोटेस्टर्स यही चाहते थे, तो अब तो इन्हें प्रोटेस्ट करना बंद कर देना चाहिए क्योंकि देश के सबसे पावरफुल इंसान प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, sri lanka का जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर है वो इंडिया से काफी अलग है। इंडियन प्रेसिडेंट के पास ज्यादा पावर्स नहीं होती, लेकिन sri lanka में ऐसा नहीं है। sri lanka में प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ श्रीलंकन प्रेसिडेंट भी बहुत पावरफुल होते हैं और यहां पर श्रीलंकन प्रेसिडेंट ने अभी अपना इस्तीफा नहीं दिया है। गोटाबाया राजपक्षा जो गो गोटा गो के नारे लग रहे थे वो इनके प्रेसिडेंट के खिलाफ लग रहे थे। लोगों का गुस्सा इनके प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी था, लेकिन स्पेशली प्रेसिडेंट का रेजिग्नेशन चाहते हैं ये। और जैसा मैंने आपको बताया था, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों लिटरली एक दूसरे के भाई हैं, गोटाबाया राजपक्षा और Mahindra Rajapaksa. तो एक ने रिजाइन कर दिया लेकिन दूसरे ने अपनी वहां पर गद्दी थामे हुई है, तो ऑब्वियसली प्रोटेस्टर्स खुश नहीं होंगे इस चीज से। प्रोटेस्ट जारी है और ये प्रोटेस्ट एक्चुअली में इस डायनेस्टिक परिवार के खिलाफ भी हैं। ये दोनों भाई देश की दो सबसे पावरफुल पोजीशंस पर बैठे थे।
लेकिन ये तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है। इनकी डायनेस्टी कितनी बड़ी है एक्चुअली में आपका सर चकरा जाएगा देखकर। पहले तो ये Mahindra Rajapaksa 2004 से लेकर 2005 तक ये प्राइम मिनिस्टर रहे थे sri Lanka के इससे पहले। उसके बाद 2005 से लेकर 15 तक ये प्रेसिडेंट रहे थे sri Lanka के। फिर 2018 के बाद से ये फिर से प्राइम मिनिस्टर रहे। इनकी फैमिली रूट्स एक्चुअली में इनके दादा से शुरू होती हैं, डॉन डेविड राजपक्षा, जो कि एमपी रहे थे 1947 से लेकर 1965 तक। इनके दो बेटे हुए, डॉन मैथ्यू राजपक्षा और डॉन एल्विन राजपक्षा। डॉन मैथ्यू ने sri Lanka की स्टेट काउंसिल इलेक्शन जीती थी और सरकार में रहे थे। उसके बाद इनके छोटे भाई डॉन एल्विन भी सरकार में रहे। डॉन एल्विन राजपक्षा के चार बेटे हुए, एक तो गोटाबाया राजपक्षा जो कि आज के दिन प्रेसिडेंट है sri Lanka के, दूसरे Mahindra Rajapaksa जो कि अभी-अभी रिजाइन किए हैं प्राइम मिनिस्टर्स की पोस्ट से, तीसरे बेजिल राजपक्षा जो कि फाइनेंस मिनिस्टर रहे थे देश के कुछ टाइम से, चौथे चमल राजपक्षा जो कि अभी रिसेंटली तक मिनिस्टर ऑफ इरिगेशन रहे थे। यानी चारों के चारों भाई इतनी पावरफुल पोजीशंस पर बैठे हैं, सबके सब, कोई फाइनेंस मिनिस्टर, कोई प्राइम मिनिस्टर, कोई मिनिस्टर ऑफ इरिगेशन। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। प्राइम मिनिस्टर Mahindra Rajapaksa के बेटे नमल राजपक्षा जो कि minister of youth and sports रहे थे थर्ड अप्रैल तक। इसके बाद चमल राजपक्षा के बेटे शशींद्र राजपक्षा जो कि state minister of paddy cereals organic food है। मतलब इस लेवल की डायनेस्टी तो आज तक इंडिया में भी आपने कहीं नहीं देखी होगी। एक ऐसा पॉइंट था 2021 में जब राजपक्षा क्लोज परिवार के पास नौ अलग-अलग मिनिस्टेरियल बर्थ्स थे, सात कैबिनेट पोजीशन थी श्रीलंकन सरकार में, और जो टोटल बजट था sri Lanka का उसका 75% सिर्फ इनके परिवार के हाथों में था, कंट्रोल में आता था। अच्छा, बात पता है क्या है, पिछले साल अक्टूबर में इनके प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा ने एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास करी थी, the twentieth amendment to the constitution of Sri Lanka, जिसने इनकी खुद की पावर्स को और भी ज्यादा बढ़ा दिया। इसकी वजह से sri Lanka आज के दिन ना सिर्फ एक economic crisis में है बल्कि एक पॉलिटिकल क्राइसिस में भी है। इसे समझने के लिए थोड़ा सा sri Lanka का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जानना पड़ेगा। पहले इंडिया को आजादी मिली थी साल 1947 में ब्रिटिश से। इसके अगले साल फोर्थ फरवरी 1948 को sri Lanka को आजादी मिली थी ब्रिटिश से। लेकिन sri Lanka की जो आजादी थी वो इंडिया की तरह नहीं थी। इंडिया को पूर्ण स्वराज मिला था, फुल इंडिपेंडेंस मिला था ब्रिटिश से। लेकिन sri Lanka एक डोमिनियन स्टेट रहा ब्रिटिश एम्पायर के अंडर। डोमिनियन का मतलब था कि sri Lanka एक ऑटोनोमस देश रहेगा, अलग से देश रहेगा, काफी इंडिपेंडेंस मिलेगी इसे, लेकिन ये फिर भी ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा रहेगा। इसकी एक एलिजियंस होगी टू द क्राउन। sri Lanka को फुल इंडिपेंडेंस एक्चुअली में सिर्फ सिक्सटीन्थ मई 1972 को ही मिली। इसके बाद फिर साल 1978 में एक नया कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया। इस कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने एक semi presidential form of government चुना, यानी जहां पर प्रेसिडेंट ना सिर्फ हेड ऑफ स्टेट होंगे बल्कि उन्हें एग्जीक्यूटिव पावर भी दी जाएगी as head of the government. India में क्या होता है, इंडिया में एक पार्लियामेंट्री सिस्टम, असली एग्जीक्यूटिव पावर्स प्राइम मिनिस्टर के हाथों में होती हैं, सबसे पावरफुल इंसान प्राइम मिनिस्टर होते हैं, और प्रेसिडेंट ऑलमोस्ट पावरलेस समझो, एक नॉमिनल हेड है। यूएस में सारी एग्जीक्यूटिव पावर्स प्रेसिडेंट के हाथों दे दी गई हैं, वहां पर कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं होता सिस्टम में। प्रेसिडेंट का काम होता है सारे कैबिनेट को ओवरसी करना, एग्जीक्यूटिव ब्रांच को देखना और अलग अलग डिपार्टमेंट्स को मैनेज करना। अब Sri Lanka का जो सिस्टम है उसे एक मिक्स समझ सकते हो यूएस सिस्टम और इंडियन सिस्टम का। यूएसए में जैसे इलेक्शंस करवा के प्रेसिडेंट को अलग से इलेक्ट किया जाता है, यही चीज Sri Lanka में भी करी जाती है। प्रेसिडेंट के लिए अलग से जनता के बीच इलेक्शन होती है। इंडिया में ऐसा नहीं होता, इंडिया में प्रेसिडेंट को जनता इलेक्ट नहीं करती। लेकिन जैसे इंडिया में प्राइम मिनिस्टर को चुनने के लिए भी इलेक्शंस होती हैं, ये ऐसी इलेक्शन Sri Lanka में भी होती हैं, सरकार बनाने के लिए मिनिस्टर्स और कैबिनेट चुनने के लिए। श्रीलंकन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट के पास सबसे ज्यादा पावर्स थी, वो बहुत पावरफुल थे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर भी थे और उन्हें भी काफी पावर्स दी गई थी। लेकिन यह सब बदल गया साल 2015 में, जब ऑपोजिशन सरकार आई और उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को बदल डाला। उन्होंने क्या किया, प्रेसिडेंट से पावर्स हटाकर पार्लियामेंट और इंडिपेंडेंट कमीशंस को पावर दे दी। उन्होंने कहा कि हम इंडिया जैसे ज्यादा बनना चाहेंगे कि प्राइम मिनिस्टर और पार्लियामेंट के हाथों में ज्यादा पावर रहे। लेकिन फिर नवंबर 2019 में गोटाबाया राजपक्षा को इलेक्ट किया गया as the president of Sri Lanka और उन्होंने फिर से कॉन्स्टिट्यूशन बदल दिया। उन्होंने कोविड 19 पैंडेमिक को एज एन एक्सक्यूज इस्तेमाल किया और कहा कि पिछली सरकार में बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा था क्योंकि प्रेसिडेंट किसी और पार्टी के थे, प्राइम मिनिस्टर किसी और पार्टी के थे, सरकार चल नहीं पा रही थी, इसलिए अब एक ऐसा अमेंडमेंट करने की जरूरत है कि वापस से पावर्स प्रेसिडेंट के पास आए। और इसीलिए इन्होंने पिछले साल अक्टूबर में ट्वेंटिएथ अमेंडमेंट पास किया कॉन्स्टिट्यूशन का, और अब इन्होंने अपने आप को पिछली बार से भी ज्यादा पावर्स दे दी। इन्होंने कहा प्रेसिडेंट के पास पावर है मिनिस्टर्स को अपॉइंट करने की, मिनिस्टर्स को फायर करने की, इलेक्शंस की अथॉरिटी अपॉइंट करने की, public service, police, human rights, corruption investigation commission, इन सब के ऑफिसर्स को अपॉइंट करने की पावर अब प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट अब चाहें तो पार्लियामेंट को भी डिसॉल्व कर सकते हैं दो साल छह महीने बाद इलेक्ट होने के, जबकि पिछला कानून इन्हें प्रोहिबिट करता था पार्लियामेंट डिसॉल्व करने से छह महीने पहले पांच साल की टर्म खत्म होने से। इसके अलावा प्रेसिडेंट ने अपने आप को अब यह भी पावर दे दी कि अब वो खुद भी मिनिस्टर बन सकते हैं किसी डिपार्टमेंट के, जैसे कि अगर वो प्रेसिडेंट होने के साथ साथ डिफेंस मिनिस्टर भी होना चाहेंगे देश के, ये बन सकते हैं। तो बेसिकली देखा जाए तो यहां पर प्रेसिडेंट ऑफ Sri Lanka एक ऑल पावरफुल पोस्ट बन गई और गोटाबाया राजपक्षा के पास ऑलमोस्ट एब्सोल्यूट कंट्रोल आ गया पूरे देश का। जहां जहां कंट्रोल मिसिंग था वहां वहां इन्होंने अपने भाइयों को, कहीं पे परिवार के सदस्य को बुला लिया और यहां पर सरकार एक फैमिली बिजनेस की तरह चला रहे हैं। दुनिया भर में इनकी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को क्रिटिसाइज किया गया था। International court of justice ICJ ने भी एक स्टेटमेंट दी थी 27 अक्टूबर 2020 को, ये कहते हुए the ICJ today condemned the adoption of amendments to the Sri Lankan constitution which serve to expand the powers of president while encroaching on the powers of the parliament and court. दोस्तों, आरोप यहां पर सिर्फ करप्शन, नेपोटिज्म, economic crisis और इन्फ्लेशन का नहीं है।
कहा जाता है राजपक्षा परिवार ने अपनी गद्दी पर बैठे रहने के लिए कम्युनल टेंशन्स का भी इस्तेमाल किया है। Sri Lanka का अगर हम एथनिक मेकअप देखें तो सिन्हाला बुद्धिस्ट एक्चुअली में मेजोरिटी में है 74.9% पॉपुलेशन में। इसके बाद 11.9% तमिल्स की है और मुस्लिम्स हैं 9.3% ऑफ द पॉपुलेशन। जब ब्रिटिश से आजाद हुआ था Sri Lanka साल 1948 में, उन्होंने ज्यादातर पॉलिटिकल पावर माइनॉरिटी तमिल्स के हाथों में दे दी थी। इसे देखकर सिन्हलीज बुद्धिस्ट लोग बिल्कुल भी खुश नहीं थे, उन्हें डर लगता था। लेकिन साल 1956 में जब सिन्हाला को नेशनल लैंग्वेज बनाया गया Sri Lanka का, नॉन सिन्हाला स्पीकर्स को पब्लिक सर्विस से बाहर निकाल दिया गया। एस्टिमेट किया गया कि कम से कम 7 लाख तमिल्स ने अपनी नौकरी खोई। तमिल लोग अपनी ही स्टेट में डिस्क्रिमिनेटेड फील करने लगे और इसकी वजह से इवेंचुअली हुआ क्या कि कुछ लोगों ने खड़े होकर एक इंडिपेंडेंट तमिल कंट्री की डिमांड करी। एक रेबल ग्रुप का जन्म हुआ liberation Tamil tigers of Eelam, LTTE नाम से। साल 1983 में एक फुल ब्लोन सिविल वॉर भी हुई Sri Lanka की सरकार और LTTE के बीच में, लेकिन इस कहानी की बात किसी और वीडियो में कर सकते हैं। साल 2005 में Mahindra Rajapaksa प्रेसिडेंट बने Sri Lanka के। इन्होंने LTTE के अगेंस्ट कैंपेन को जारी रखा और वॉर खत्म करने की पूरी कोशिश करी, लेकिन बहुत क्रिटिसाइज किया जाता है कि किस तरीके से इन्होंने ये कॉन्फ्लिक्ट जीता। कहा जाता है कि सरकारी फोर्सेस ने 40,000 तमिल सिविलियंस को मारा था इन फाइटिंग में। सिन्हलीज बुद्धिस्ट मेजॉरिटी एक्चुअली इन्हें एक वॉर हीरो कंसिडर करती है, लेकिन माइनॉरिटी तमिल्स इनसे बिल्कुल खुश नहीं है। उन सालों में एक कॉन्फ्लिक्ट बुद्धिस्ट मेजॉरिटी और माइनॉरिटी तमिल्स के बीच देखने को मिला था। रिसेंट कुछ ईयर्स में बुद्धिस्ट मेजॉरिटी और मुस्लिम माइनॉरिटीज के बीच कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिले हैं। राजपक्षे परिवार पर आरोप लगाया जाता है कि वो कॉन्स्टेंटली मेजॉरिटी सिन्हलीज को अपीज करने की कोशिश करते हैं और कहा जाता है कि one of the many reasons है प्रेजेंट economic crisis के पीछे भी। कहा जाता है इनके और इनके पार्टी सपोर्टर्स ने देश भर में कम्युनल राइट्स करवाए इलेक्शन जीतने के चांसेस बढ़ाने के लिए और मेजॉरिटी अपीजमेंट करने के लिए। पिछले कुछ सालों में सिर्फ मुस्लिम्स के खिलाफ ही नहीं बल्कि माइनॉरिटी क्रिश्चियंस के खिलाफ भी हमलों में एक बढ़ोतरी देखने को मिली राजपक्षा सरकार के अंडर। इन्हीं कम्युनल दंगों के बीच फिर आई भारी economic crisis और इन्फ्लेशन। अगर हम फास्ट फॉरवर्ड करें, आज के दिन प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा के खिलाफ ना सिर्फ सिन्हलीज लोग बल्कि मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस और तमिल्स सब मिलकर अब प्रोटेस्ट करने लग रहे हैं। सबकी डिमांड एक है कि गोटाबाया राजपक्षा यहां पर रेजिग्नेशन दे, जो कि अभी तक उन्होंने दिया नहीं। लेकिन पॉलिटिकली अगर देखा जाए तो यहां पर सॉल्यूशन निकालना बहुत मुश्किल है। आप पूछोगे कि मुश्किल क्या है, प्रेसिडेंट इस्तीफा दे और नई इलेक्शंस बुला ली जाए। किसी भी और आम देश में चीज हुई होती तो नई इलेक्शंस बुलाई जा सकती थी, लेकिन इस केस में पहली चीज तो यह है कि Sri Lanka के कॉन्स्टिट्यूशन में कोई प्रोविजन नहीं है मिड टर्म प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का। अगली प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होनी है अक्टूबर नवंबर 2024 में। दूसरा यह है कि पार्लियामेंट में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने कहा है कि आज के दिन जो देश में स्थिति चल रही है किसी भी हालत में नई इलेक्शंस नहीं कराई जा सकती इस स्थिति में। Economic crisis, एनर्जी शॉर्टेज, खाने की कमी और पैसे की कमी इतनी ज्यादा है कि इलेक्शन करवाने के भी पैसे नहीं है देश के पास।
एक नेशनल जनरल इलेक्शन को करवाने में 800 मिलियन श्रीलंकन रुपीस लगते हैं और सारी पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं, इंक्लूडिंग ऑपोजिशन पार्टीज की, इलेक्शन करवाने के पैसे हमें इस पर पैसे बर्बाद नहीं करने चाहिए। Sri Lanka की जो मेन ऑपोजिशन पार्टी है एसजेडब्ल्यू, उन्होंने कहा है कि वो प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव करेंगे उन्हें इंपीच करने के लिए। लेकिन Sri Lanka के कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट को इंपीच करना भी बहुत मुश्किल है। पहली चीज, इंपीचमेंट करने के लिए, प्रोसेस को इनिशिएट करने के लिए पार्लियामेंट की मेजॉरिटी चाहिए होगी, फिर स्पीकर को एग्री करना पड़ेगा, आधे एमपीज को एग्री करना पड़ेगा, फिर जो रीजन दिया जा रहा है वो क्लियर कट लेजिट रीजन होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद इंपीचमेंट का जो नोटिस होगा वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट वेरीफाई करेगा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है या नहीं है। अगर सुप्रीम कोर्ट की इंक्वायरी के बाद पता चलता है कि ये एलिगेशन सही है प्रेसिडेंट के खिलाफ, तब इस रिपोर्ट को पार्लियामेंट के पास दोबारा रखा जाएगा और इस बारी सिर्फ सिंपल मेजॉरिटी से बात नहीं बनेगी, टू थर्ड्स मेजॉरिटी चाहिए होगी पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट को इंपीच करने के लिए। इसके अलावा फिर अगला एक सॉल्यूशन यही है, जैसा पीएम ने कहा था रिजाइन करने से पहले कि एक यूनिटी इंटरिम गवर्नमेंट बना ली जाए, जितनी पार्टीज पार्लियामेंट में मौजूद हैं सब मिलकर साथ में एक सरकार बनाए और ये इमरजेंसी की स्टेट में फंक्शन करे नई सरकार। इस वक्त जिस समय मैं ये वीडियो बनाने लग रहा हूं, प्रेसिडेंट राजपक्षा ने सारी पॉलिटिकल पार्टीज को पार्लियामेंट में इन्वाइट किया है कि एक ऑल पार्टी कैबिनेट बनाया जाए। देश के Central Bank चीफ ने कहा है कि अगर अगले दो दिन तक कोई सरकार नहीं बनी तो देश इतनी बुरी हालत में चला जाएगा जिससे रिकवर करना इंपॉसिबल होगा। और प्रोटेस्टर्स की डिमांड यह है कि प्रेसिडेंट खुद से रिजाइन कर दे यहां पर, जो वो करने को राजी नहीं। तो अब देखने वाली बात होगी कि आगे ये सिचुएशन कैसे रिजॉल्व करी जाती है। सही में एक बहुत मुश्किल सिचुएशन है। ये देश कैसे बाहर आता है इकोनॉमिक और पॉलिटिकल क्राइसिस से। मेरी तरफ से उम्मीद यही रहेगी कि सब कुछ सही सलामत हो और जल्दी से जल्दी Sri Lanka के लोगों के लिए एक बेहतर फ्यूचर मिल सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, पीछे वाला वीडियो भी देख सकते हो आप Sri Lanka की क्राइसिस के ऊपर क्या रीजंस थे कि ये क्राइसिस आई, यहां क्लिक करके। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।